हलो गाइस स्वागत आपका अगर नए व्लोग में और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं या महा की आरवन फाइफ वी फॉर मॉडल टूज़न टूज़न टूज़ने वाला है तो इसका स्पीडोमेटर आपको डिजिटल मिलने वाला है और इसका आपकी वार डिजिटल के अ जा दो लेगी और मैंफ लेंगा पको और गैसा मिसके एडलाइट की बात कर लेता है तो इसके अंदर आपको डी फंक्श्नल LED हैटलाइट चलेगी इसके अंदर आपको डूएल चनल एवेस मिलेगा एंड इसके लाइश का 1 1 42 टार बैट होगा और आर गाइसके अंदर आप आपको डेल्टा फ्रेम बॉक्स मिलेगा और डूल जनल एविस मिलेंगे विद स्विंग फ्रेम के साथ एडिसका वर्टी एम सुपर वाइड रियर टायर मिलेगा और अल्यूमेंट के इंजिन की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको 155 CC इंजिन लिक्विड कॉल्ड 14.2 NV रहेगा और एक्षन कंट्रोल मिलेगा और की के सिफ्टर क्लच मिलेगा आपको इसके अंदर और डाउन फ्रेंट सेस्पेंशन 37 mm रहने वाला है और फ्रेंट डिस्क ब्रेक 282 mm रहेगा और रियर डिस्क ब्रेक आपका 220 mm रहेगा और गयस इसकी हम टायर की बात कर ले तो 17 इंजिस के टायर रहेंगे डेडियल और एरो डायमिक इसका बोडी डिजाइन रहेगा और गाइस अम इसकी फ्यूल टैंक की बात कर लेता है तो फ्यूल टैंक नियर अबाउट आपको 11 लिटर्स का फ्यूल टैंक मिलेंगा उसका ग्राउंड क्लेरंस आपको 170 mm मिलेगा इसका 1325 आमें रहने वाला है और सी्ट हायट इसकी 815 mm रहने वाली है और गाइस के साइट प्रुफाइल की बात करी जाए तो इसका साइट प्रुफाइल का फिस्पोर्ति-ट्रुट्रोग प्रोइड करता है और राइडिंग मोर्स के अंदर आपको आपको ट्रैक मोड एं ताकि आपको इसे चलाने में बेस्ट कमफर्ट फील हो काईस बाइकी जायतर रही है स्पोर्ट्स वगरा एंड रेसिंग वगरे के लिए बाइक बनी हुई है यामाहा यामाहा ने 2020 में आर वन फाइफ का वी थ्री मोडल लॉंच कर रहा था तो 2021 में आर वन फाइफ का वी थ्री मोडल लॉंच कर रहा हुई आपके लिए ऐसी नई नई वीडियो लाता रहूँ तो आप मेरे चैनल को जाए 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 सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें